Hello friends, welcome to my YouTube channel KL study. Friends, जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, आपके MP TET वर्ग 1 का जो है शुद्धि पत्रक जारी हो गया था और आपका जो रिजल्ट है वो भी आपको 1-2 दिन के अंदर सोमवार मंगलवार तक देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आपका जो है वर्ग 1 का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। तो आप जो वर्ग 1 के यदि अभ्यर्थी हैं तो आप अपने जो डॉक्यूमेंट हैं उनके लिए मतलब रेडी करके रखें। यदि आपके अच्छे अंक आए हुए हैं, थोड़ा सा यहाँ पर कट ऑफ है उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ने वाला है, क्योंकि आपके जो OBC के अभ्यर्थी हैं तो उनके जो पद हैं वो वहाँ पर 14% ही यहाँ पर आरक्षण जो उनको 27% मिलता है, तो 14% ही यहाँ पर जो है पद सो मतलब कर रहे हैं या बताए गए हैं। वहाँ की 13% जो अभ्यर्थी हैं उनको होल्ड किया गया है, जिस तरीके से वर्ग 3 में हुआ था। ठीक है, तो जैसे ही आपके मतलब जो अटके हुए रिजल्ट हैं एक एक करके सभी जारी हो जाएंगे। फिर बारी है आपके वर्ग 2 की, क्योंकि यह जो मुद्दा है आपका कैबिनेट में भी उठाया गया और इस पर भी बात की गई कि आपकी जो चयन परीक्षा है वो बहुत ही जल्द होगी। तो हो सकता है आपका notification इलेक्शन के पहले ही डाल दें और एग्ज़ाम बाद में ले लें, तो आपके पास में फिर बहुत ही कम टाइम बचेगा। तो आपको अभी से और बहुत ज़्यादा तैयारी करनी है। जैसे आप अभी 10 घंटे पढ़ रहे थे तो इसका डबल मतलब इतनी कोशिश आपको करनी है कि मतलब एक तरीके से पागल हो जाना है पढ़ाई के प्रति, क्योंकि ऐसे सिलेक्शन नहीं होते हैं। जो मेहनत करता है उसी को फल मिलता है। यहाँ पर आप देखेंगे कौन कौन, इसमें एक क्वेश्चन ये भी आता है बहुत से अभ्यर्थियों का कि क्या यहाँ पर जो CTET qualify अभ्यर्थी हैं वो अप्लाई कर पाएंगे, या फिर जो BEd final वाले स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो आपको बता दें यहाँ पर और एक क्वेश्चन और रहता है कि क्या वर्ग जो 2 है इसमें साइंस सोशल साइंस के जो पद हैं बहुत ही कम आते हैं, तो क्या इनमें पद वृद्धि होगी, कंपटीशन कितना रहेगा, एग्जाम मतलब इसकी संभावित जो तिथि है वो क्या रह सकती है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि यहाँ पर जो है बीएड वाले जो अभ्यर्थी हैं फाइनल वाले वो यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि उन्होंने पात्रता परीक्षा तो दी है, वो क्वालिफाई भी है, तो यहाँ पर उनको बिल्कुल ही इसका मौका मिलेगा। अब रही बात पदवृद्धि की, तो जो पदवृद्धि है वो हो सकती है, इसके लिए आपको प्रयत्न करना पड़ेगा। जब सब मिलकर के प्रयत्न करते हैं तो यहाँ पर पदवृद्धि बिल्कुल संभव हो जाती है, तो पदवृद्धि हो सकती है। ठीक है, और कंपटीशन क्या रहेगा तो ये तो आप स्वयं ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा कंपटीशन है और आपको तैयारी इस हद तक करनी है। जैसे आपने देखा वर्ग 3 की जो मेरिट लिस्ट आई हुई थी उसमें एक एक जो पॉइंट होता है उस पर कम से कम 10-10 20-20 अभ्यर्थी थे। ठीक है, तो यहाँ पर एक पॉइंट से भी छूट जाते हैं। तो अपन को कोशिश बिल्कुल परफेक्ट करनी है ताकि आप कहीं भी मतलब पीछे ना रहें, क्योंकि कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जो पात्रता परीक्षा के बाद से ही तैयारी के लिए जुटे हुए हैं। तो आप सोचिए उन्होंने कितना सारा मैटर कवर कर लिया होगा। और कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो notification के इंतज़ार में हैं कि notification आ जाएगा, सिलेबस देख लेंगे, तब हम जा कर के तैयारी शुरू करेंगे। तो आपके कोई टॉपिक तो चेंज होने नहीं, सब्जेक्ट वही रहना है। तो आपका जो मेन सब्जेक्ट है उस पर बहुत ज़्यादा फोकस करना, हर एक टॉपिक को आपको टच करना। कुछ ऐसा हो जाता है मतलब जैसे notification आ गया और फिर हम कुछ ऐसे टॉपिक्स जो इम्पोर्टेंट होते हुए भी हम उनको कवर नहीं कर पाते और वहीं से आपके जो है नंबर कम हो जाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है। और यदि आपने पात्रता परीक्षा क्वालिफाई कर ली है तो आपको इससे अच्छा मौका दोबारा नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है आप यदि पात्रता परीक्षा से ही तैयारी कर रहे हैं तो आपको स्वयं पर विश्वास होगा कि हाँ, हमने इतनी ज़्यादा तैयारी कर ली है। और फिर आपके पास में अभी भी मौका है, अभी भी आप बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं, लेकिन समय आपको बहुत अधिक देना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि जब आप किसी चीज़ के लिए समय देते हैं तो ऑटोमेटिकली वो चीज़ आपके माइंड में सेट हो जाती है। तो कंपटीशन की तो यहाँ बात हम नहीं करेंगे, ठीक है, कि किस हद तक रहेगा कंपटीशन। और हम डर इसलिए जाते हैं क्योंकि 15-15, 20-20 लाख जो लाख हैं फॉर्म यहाँ पर अप्लाई होते हैं, तो हम ये सोचते हैं कि इतना ज़्यादा कंपटीशन। लेकिन आपको ये नहीं सोचना कि मतलब इतने सारे फॉर्म डले हैं, कैसे हमारा सिलेक्शन होगा, इतने कम पद हैं, ये तो आपको कतई नहीं सोचना। क्यों? यहाँ पर जितने मतलब फॉर्म अप्लाई होते, मान के चलिए यहाँ 15 लाख फॉर्म अप्लाई हुए, ठीक है, मतलब ये एक हम डाटा मान करके चल रहे हैं और ये डाटा मतलब फिक्स नहीं है, ये तो बस आपको बताने के लिए है कि इतने फॉर्म जैसे आपके मान के चलिए 15 लाख फॉर्म डल जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ऐसे बच्चे होंगे कम से कम 2 लाख बच्चे तो ऐसे होते जो एग्जाम्स में बैठते ही नहीं, मतलब देने ही नहीं जाते, ठीक है। इसके अलावा आपको तो कंपटीशन उनसे रखना है जो तैयारी कर रहे हैं, मतलब बहुत अच्छी जो तैयारी कर रहे हैं, और बहुत अच्छी तैयारी में आपके 10% बच्चे ही आते हैं, तो आपको उन्हीं 10% का हिस्सा बनना है, ना कि 90% का, ठीक है। तो इनसे आपको कंपटीशन रखना है। मतलब सभी बच्चों का स्कोर अच्छा आता है, केवल जो सिलेक्शन के लिए नंबर होते हैं वो आपके कम से कम 10 से 15 नंबर का ही आपको अतिरिक्त मेहनत करनी होती है और 90% से, ठीक है, तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। एग्ज़ाम्स कब तक हो सकते हैं? तो एग्ज़ाम्स आपको बताया कि notification हो सकता है इलेक्शन के पहले ही आ जाए, और यदि पहले नहीं आता तो इलेक्शन के बाद आएगा। लेकिन 2024 में आपके वर्ग 2 की और वर्ग 3 की पुनः से नई वैकेंसी आएगी, क्योंकि बहुत सारे पद खाली हो गए हैं। और इसके अलावा आपके जो बिहार में जो बिहार भर्ती परीक्षाएँ चल रही हैं उनके लिए भी यदि आप CTET qualify हैं तो ज़रूर अप्लाई करिए, क्योंकि आप यदि टीचर बनना चाहते हैं तो हर एक जितने भी टेट एग्ज़ाम्स होते हैं उनके आपको फॉर्म अप्लाई करने चाहिए, क्योंकि तैयारी इससे मजबूत होती है, ठीक है। तो जैसे आपका कोई मान के चलिए साइंस सब्जेक्ट है या मैथ सब्जेक्ट है या जो भी है, या कुछ ऐसे अभ्यर्थी भी होंगे मतलब जो मतलब डबल से उन्होंने MSc किया होगा तो वो डबल डबल अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको जो पात्रता परीक्षा का सिलेबस है उसी को यहाँ पर फॉलो करना है, ठीक है। हर एक टॉपिक को फॉलो करिए, बहुत अच्छे से तैयारी करिए, पूरी NCERT की बुक्स को क्लियर करिए, MP board की पुरानी बुक्स को क्लियर करिए। फिर इसके बाद जितना हो सके आप अधिक से अधिक रिवीजन कीजिए, इससे आपको बहुत ज़्यादा आपके एग्ज़ाम्स में हेल्प मिलेगी और बहुत अच्छा स्कोर आप कर पाएंगे। बार बार यही कहते हैं, तैयारी के लिए अधिक समय दीजिए, ठीक है, क्योंकि 1-2 महीने में कोई मतलब तैयारी नहीं होती है, बच्चे कई वर्षों से लगे होते हैं तब जा कर के एग्ज़ाम क्रैक कर पाते हैं। तो बहुत अच्छा ही मौका है ये आपके पास में, तो आप का जो है notification बहुत जल्द आएगा। बस आपको notification के साथ साथ अपनी तैयारी पर ध्यान देना है और बहुत अच्छी तैयारी के साथ में एग्ज़ाम को क्रैक करना है। और यदि आप साइंस से अप्लाई कर रहे हैं तो साइंस की क्लासें हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएंगी। इसमें हमने आपको बहुत सारा मैटर कवर करवा दिया है। बायोलॉजी की हमारी क्लासेस चल रही हैं जिसमें हम आपको बहुत ही डिटेल से और मतलब NCERT के साथ अदर जो ऑथेंटिक बुक्स होती हैं उनका मैटर यहाँ पर हम आपको लेकर देते हैं और यहाँ पर आपकी प्रैक्टिस सेट भी स्टार्ट कर देंगे बहुत ही जल्द। तो आप साइंस की तैयारी के लिए जुड़ सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल से। और यदि आपको जानकारी अच्छी लगती है तो शेयर ज़रूर करें, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।